क्या आपने Android से iPhone में Switch किया है और अपने Android phone से WhatsApp का सारा डेटा iPhone में transfer करने का कोई आसान तरीका देख रहे हैं, तो ये वीडियो आपके लिए है इस वीडियो में हम आपको Android से iPhone में WhatsApp डेटा transfer करने का एक बहुत ही आसान तरीका बताने वाले हैं तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले अपने कंप्यूटर में Altphone WhatsApp Transfer Software इंस्टॉल कर ले Main Interface से आप WhatsApp और WhatsApp Business सेलेक्ट कर सकते हैं मैंने यहां WhatsApp Business सेलेक्ट किया है अब अपने दोनों फोन Android और iPhone को USB केबल से अपने कंप्यूटर से कनेक्ट कर ले फिर Transfer बटन पर क्लिक कीजिए अगर आप पुराने फोन से डेटा ट्रांसफर कर रहे हैं तो अपने डिवाइस का बैकप ले ले क्योंकि एप्लिकेशन स्टोर डेटा को ओवर्राइट कर सकती है अगर नहीं तो Continue पर क्लिक करें ट्रांसफर से पहले ये टूल पहले सोर्स फोन का बैकप लेगा अपने Android डिवाइस पर WhatsApp डेटा का एक नया बैकप बनाने के लिए इन स्टेप्स को फॉलो करें अपने Android फोन की सेटिंग्स में जाएं चैट पर टैप करें फिर चैट बैकप पर टैप करें यहां बैकप टू गूगल ड्राइब सेलेक्ट करें और नेवर सेलेक्ट करें फिर कंटिन्यू पर क्लिक कर आगे प्रोसीड करें प्रोसेस के कंप्लीट होने का वेट करें अब अपना WhatsApp बैकप अकाउंट सेम नंबर से वेरिफाय करें फिर continue पर click करें अब verification code enter करें जो आपके phone number पर आया होगा और account verify करें verification complete होने के बाद ये software data generate करने के लिए automatically next step में enter करेगा जिसे target device में transfer किया जा सकता है अपने phone पर WhatsApp में login कीजिए अब logged in button पर click कर आगे proceed करें otherwise restore किया गया data invisible हो जाएगा अब WhatsApp messages Android से iPhone में transfer होना शुरू हो जाएंगे है ना ये टूल बहुत ही शांदार और easy to use अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे like, share और हमारे चानल को subscribe करना ना भूले